अभी थोड़े दिन पहले मैंने एक गैंबलर की स्टोरी डाली ठी Jeśli स्टोरी ऑफ इमोशनल गैंबलर इसने चेल्प ट्रफ था त्पाइलन्ड मेँ के लिए तो मिनकाव को सबहेए था कि दिन दिन मंогड़ तो मैंने इस नितने इतने भी चसीनोस में गया हूं फ़ी तक मतलब तकीबद ज्यादातर देशों के जितने भी कसीनोस में जा चुका हूं मकाव, मलेशिया, सिंगापूर, फिलिपेन्स और कॉन सा है वहतनाम है कंबोडिया है यह सब जगा पर मैं जा चुका हूं कसीनो में और अच्छा प्ले कर इसलिए इनके जीतने की रेशो ज्यादा होती है compared to Indians, ठीक है? तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि इंडिया जो है वो एक emotional लोगों की country है, मतलब इंडिया के जो लोग है वो बहुत ज्यादा जज़बाती है, हर चीज को लेके ज़बाती है, धरम को लेके ज़बात हो जाएगा, इतना जज़बाती हो जाएगा कि फिल्म स्टार की मौत के बाद वो खुद भी suicide कर लेते हैं, नेताओं की मरने के बाद खुद suicide कर लेते हैं, आपने देखा होगा, बात-बात पर इनकी भावनाओं को ठेस पहुंच जाती है, बहुत emotional टाइप के लोग है और महां की upbringing ही ऐसी है, मतलब बचपन सही बहुत ज़्यादा जज़बाती हो करके रहना, भावनाओं को ज़्यादा कदर देना, यह सब करने के चक्कर में वो emotional हो गया है, और according to me, यह emotional नहीं है, यह emotional fool है, मतलब ज़्यादा ज़बाती मूर्ख लोग, तो जब इस तरह के लोग सब भी नहीं, पर maximum लोग, 90% लोग, 82-90% लोग emotional fool है, या अगर आप थोड़ी सी इज़द देना चाहोगें, तो इनको emotional weak कह सकते हो, पर मैं इनको emotional fool कहना चाहूँगा, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो यह जब लोग, जब यह, अगर मानलों, 80-90% emotional fool है, emotional week है, तो वही लोग, सेम रेशो में, कसीनो में भी जुग आ रही हो, में भी maximum emotional fool होंगे, तो मुझे लोगों ने बोला कि वो emotional, जो gambler होते हों, उनके उपर आप बताओ, थोड़ा सा और detail में बात करो, क्योंकि, जिसने भी यह बात कही है, जो भी मेरे पास comment आए है, 10-50 comment emotional तो वो भी होंगे, देखो अगर आपने बच्चों के साथ ज्यादा emotional हो, तो क्या होगा, वोई जो धितराष्ट्र था धुर्योदन के साथ, तो क्या होगा, पूरा वन्ष खतम कर दिया, अगर महा भारत सच में घटी होई हो, ठीक है, तो अगर आप बच्चों के साथ emotional हो किसी भी चीज़ को ले करके, अगर आप जो रोज से जादा emotional होगे, थोड़ा बहुत emotional होना सभाविक है, मैं 100% emotional ना होने के खिलाफ हूँ, क्योंकि थोड़े से जजबात होने चाहिए, क्योंकि अगर बिलकुल जजबात खतम कर दिये जाए तो आदमी पत्थर बन जाएग यह जुए को ले के इतने जादा emotional होते हैं, क्योंकि इनकी बचपन से बनावट emotional करी गई है, जजबाती बना दिये गया इनको, तो जीत, यह आप कभी ध्यान से देखना और मुझे comment करके बताना कि क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा ही होता है, या आप लोग भी ऐसा ही सू पर entry करता है, casinos में entry करता है, या online game के अंदर जब वो पैसा deposit करके play करना शुरू करता है, तो उससे पहले उसके दिमाग में यह नहीं होता है कि मैं एक game खेल रहा हूँ, या मैं एक शर्त लगा रहा हूँ, या मैं gambling कर रहा हूँ, इसमें मैं जीतूंगा भी, मैं हारूंगा आज मैं इतना जीतूंगा, ऐसे जीतूंगा, फिर मैं कल और जीतूंगा, परसों मैं और जीतूंगा, या आज ही मैं इतना बड़ा जीत जाओंगा, आज मैं बड़ा positive हूँ, आज मैं जीत जाओंगा, जीतने के बाद मैं ऐसे करूंगा, मेरा करजा उतर जाएगा, ऐसे कर होता है कि आप लोग गए ओनलाइन में ठीक है कोई बात नियार आज जा रहे हैं देखते हैं दो चारह जार पांच जार जिसकी जो भी उकाद है वो बनेगा ठीक है नहीं बनेगा कोई बात नहीं इतना प्रैक्टिकल तरीके से सोचने वाले शायद 20% लोग हो तो बहुत बड पर यह जो सोचना है इससे मालूम पड़ जाता है कि व्यक्ति जुवा शुरू करने से जस्ट पहले ही भावुग हो चुका है अब भावुग हो चुका है तो मतलब जीत का लालचावी है उसके उपर कि उसके सपने संजो दिएगी आज मैं जीतूँगा तो मैं उसके पैसे जीता नहीं अभी खेलना शुरू नहीं किया है उसमें पहले यह सथीज डाल दी अपने दिमाग में यह जो मैंने ऑब्सर्व किया है उन लोगों से बात करके वो ऐसे करते हैं उसके बाद जब यह सपने सजा लेते हैं जब खेलना शुरू करते हैं तो हर बैट पे इनके उपर एक दबाव होता है जीत का लालच होता है और हार का डर होता है उस दबाव की वज़े से क्योंकि पूरे सपने सजो दी न अरे आप सुबह नौकरी पे जा परसो भी जाओंगा मैं बंगला खरीदूंगा सोसता उसमें भी है पर उसमें उसको मालूम है कि बहुत धीरे धीरे चीज़े बदलेंगे नौकरी करेगा इंक्रिमेंट होगा या नौकरी चेंज होगी अच्छी सेलरी वाली मिलेगी फिर जाके कुछ होगा बिजनस में माल चुका होगा दुनिया को दिखा चुका होगा यह नहीं होता है पर गैंबलिंग के अंदर यह होता है क्योंकि बिकॉस इजी मनी और अनलिम्टेड है लब जितना आप दाव खेलो आप इसमें हजार रुपे की बैट से आप पचास हजार की भी कमाने की उमीद कर सकती हो क्य आपने हजार रुपे अगर रूलेट में किसी नंबर पर लगा दिया है और वो नंबर आता है तो आपको हजार के 35,000 होते हैं ऐसा किसी बिजनेस में थोड़ी होगा तो यहां पर जब जजबाती होकर के आप जब जुवा खेलने से पहले ही आप बहुत सारे जजबातों को उसके उपर लाद देते हो जिसका दबाव आपके उपर होता है उस दबाव की वज़े से आपको जीतना ही जीतना है आपको बस कोई गुंजाइश नहीं है तो आपन जिस वज़े से concentrate नहीं कर पाते हैं, अपनी गलतियों पर, अपने दोशों पर या अपनी गेम पर, फिर क्या होता है, जैसे ही, कभी सोचा है आपने किसी की bet आने पर, वो येस, येस, टेबल पीटता है, ताली बजाता है, और मैंने कर दिखाया, येस, ऐसा क्यों करता है, हार भी तो सकते हो, तो आज किस बात की दिवाली मना रहे हो, तो, ये जो करते हैं, क्योंकि ये क्यों करते हैं, मालूम उनको भी है, कि हम कल हार सकते हैं, और हारेंगे, पार्ट है इसका, फिर भी बड़े jackpot लगने पर, वो इतना धिंडोरा पीटते हैं, या बड़े jackpot गय वो पागल हो जाते आपने से बार हो जाते हैं, यह सब emotional वीक है, यह क्योंकि उनको लगता है हम अपने सपने पूरे करने की दरफ एक कदम बढ़ दें और जैसी बैठ जाती है, तो cheating कर रहा है, गालियां देते हैं, यह आदमी वनूस है, यह जब देख लो तब मैं हार जाता ह तॉ मेरी तो किस्मती खराब है यह हो गया वह गया वह यह करते हैं table प्रें घूसे मारते हैं पितने क्या क्या करते हैं दारूपीते हैं कि एसा नहीं होना चाहिए जैसे दुकान पे प्रोप जाते हो शाम को अपनी दुकान बंद करते हो business करते हो, कोई भी और काम करते हो, उसमें भी आपके सपने होते हैं, पर उसमें ऐसे सपने नहीं होते हैं, आज ही सब कुछ करना है, या आज ही सब कुछ हो जाएगा, आपको मालूम होता है कि वक्त लगेगा, तो ठीक हम baby step धीरे धीरे हम बहतर बनेंगे और करेंगे इन तो आपको ये समझना पड़ेगा कि अपने emotions को, अपने जजबात को, अपनी भावनाओं को gambling शुरू करने से पहले बाहर रख दो, ये मान के practical तरीके से खेलो, खिलाडी की तरह सोचो, जुआरी की तरह मत सोचो, खिलाडी को मालूम है खेल है, जीत भी सकता हूँ, हार भी स समझदारों, जुए में career नहीं बन सकता है, जुए में recovery जैसी कोई चीज नहीं होती है, जजबातों की कोई जगा नहीं है जुए में, इसमें बरबादी के लावा कुछ नहीं है, और जितना जल्दी से निकल जाओगे, बहुत बढ़िया है, बहुत सारे लोगों ने मेरी वजए से जुए छोड़ा है, मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि मैं उनके काम आ पाया, बाकि आपकी मर जी, ओके गुडबाई, थेंक्यू